हेलो एंड welcome, आप देख रहे हैं Bollywood Gupshup, आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। Bollywood Gupshup में आज क्या है खास, चलिए डालेंगे नजर। काला हिरण केस में फंसे SALMAN KHAN के लिए एक राहत भरी खबर है। दरअसल Rajasthan High Court में SALMAN KHAN को जोधपुर की सत्र अदालत में वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए पेश होने की अनुमति दी है। सलमान ने याचिका दायर कर उन्हें काला हिरण शिकार मामले में दोषी ठहराए जाने के खिलाफ दायर अपील पर सुनवाई के लिए व्यक्तिगत रूप से पेश होने के संबंधी निर्देश से छूट देने का अनुरोध किया था। साथ ही मुंबई से भी कार्यवाही में ऑनलाइन पेश होने की अनुमति भी मांगी गई थी। हाईकोर्ट की जोधपुर पीठ ने अभिनेता के वकील की उस दलील को स्वीकार करते हुए ये राहत भाईजान को दी है। दलील में कोविड उन्नीस महामारी के दौरान मुंबई से जोधपुर की यात्रा करने से SALMAN KHAN के स्वास्थ्य को खतरा होने का हवाला दिया गया था। MIRZAPUR 2 के मेकर्स की एक बार फिर से मुश्किलें बढ़ सकती हैं। Supreme Court ने वेब सीरीज मिर्जापुर के निर्माता और निर्देशक समेत कई लोगों को नोटिस भेजकर जवाब मांगा है। दरअसल मिर्जापुर जिले की मनगढ़ंत कहानी बनाकर पेश करने के मामले में Supreme Court ने ये नोटिस भेजा है। मिर्जापुर वेब सीरीज में जिले की धार्मिक, आध्यात्मिक और सामाजिक जीवन को दरकिनार कर जो दर्शाया गया है, उससे जनमानस को आहत पहुंचा है। सीरीज में जिले को माफियाओं का शहर बनाकर दिखाया गया था। हालांकि अब इस फिल्म के पार्ट थ्री की भी शूटिंग की जा रही है, लेकिन Supreme Court ने याचिका दाखिल होने के बाद उसी दिन संज्ञान लेकर नोटिस जारी किया, जिसके बाद अब सुनवाई के लिए आठ मार्च की तारीख तय की गई है। जहां पूरे देश ने Corona की वजह से काफी नुकसान उठाया था, वहीं bollywood अभिनेता RANVEER SINGH ने ऐसे समय पर भी जमकर कमाई की। RANVEER SINGH ने सात से बारह करोड़ रुपए के नौ नए ब्रांड साइन किए हैं और ऐसे में RANVEER SINGH की लोकप्रियता भी पिछले साल और ज्यादा बढ़ी है। RANVEER SINGH बड़े अभिनेता बनने की राह पर हैं। साथ ही उनके पास कई बड़ी फिल्में भी हैं, जिनमें तिरासी, जयेश भाई जोरदार और सर्कस शामिल हैं। इसके अलावा वो दो और फिल्मों में काम करने वाले हैं। उन्होंने सभी बड़े निर्देशकों के साथ काम किया है और उनका बॉक्स ऑफिस रिकॉर्ड भी काफी अच्छा रहा है। Kangana Ranaut अपने तीखे बयानों को लेकर अक्सर सुर्खियों में बनी रहती हैं, लेकिन इस बार कंगना अपनी Film Dhakad को लेकर चर्चा में हैं। कंगना इन दिनों धाकड़ की शूटिंग में बिजी हैं और इस फिल्म में वो एक्शन करती हुई नजर आएंगी। अब कंगना ने बताया है कि एक्शन दृश्यों को फिल्माने में भारी भरकम रकम खर्च की जा रही है। कंगना ने ट्विटर पर एक वीडियो पोस्ट किया जिसमें एक एक्शन दृश्य की तैयारी की जा रही है और कंगना ने बताया कि एक एक्शन सीक्वेंस पर ही पच्चीस करोड़ से ज्यादा का खर्च होने वाला है। हालांकि इससे पहले भी कंगना ने धाकड़ के सेट से कुछ तस्वीरें पोस्ट की थी और आर्टिस्ट और टेक्नीशियंस के जज्बे की तारीफ की थी।
फिल्म बाहुबली के बाद मेगा स्टार बन चुके एक्टर Prabhas की मोस्ट अवेटेड फिल्म RadheShyam का हर कोई इंतजार कर रहा है। यूवी क्रिएशन के प्रोडक्शन में बनी इस फिल्म के हिंदी वर्जन को टी सीरीज लेकर आने वाला है। फिल्म में Prabhas के साथ Pooja hegde भी अहम भूमिका में नजर आएंगी। अभी तक पोस्टर से लोगों को दीवाना करने वाले मेकर्स इस साल वैलेंटाइन डे पर फिल्म का टीजर रिलीज करने वाले हैं। बता दें, फिल्म की शूटिंग पिछले दो सालों से चल रही है। साल दो हज़ार बीस के मई में फिल्म की शूटिंग पूरी हो चुकी थी, लेकिन कोरोना महामारी की वजह से फिल्म को रिलीज करने से रोक दिया था। Bollywood Gupshup में आज के लिए बस इतना ही, लेकिन आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।